नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है उन परीक्षार्थियों के लिए जो जून 2022 अभी जो कोटा ओपन की जो परीक्षाएं चल रही है उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय से संबंधित जो जून 2022 के एग्जाम चल रहे हैं उनके लिए paper code SO-06, जिनका paper code SO-06 यानी कि BA third year यानी फाइनल ईयर वालों के समाजशास्त्र का जो SO-06 paper code है उनके लिए इम्पोर्टेंट प्रश्न मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए बिना देरी करते हुए सीधा मैं आपको ले चलता हूं उन इम्पोर्टेंट प्रश्नों पर, और साथ ही साथ मैं आपको उत्तर भी बताने वाला हूं कि इसके उत्तर आपको किस प्रकार से देने हैं। ये है SO-06, और जिसके आपको कोविड के कारण पता ही है कि अभी तक परीक्षा के पैटर्न में कोई किसी प्रकार का चेंजेस नहीं किया है, और जब भी किसी प्रकार का चेंजेस करते हैं तो हम आपको बता देंगे। फिर भी जब आपको अपना पेपर हाथ में मिले तो आपको पेपर पर लिखे इंस्ट्रक्शन पढ़ने हैं, उसके पश्चात ही पेपर को सॉल्व करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं कि आदिम समाज से आप क्या समझते हैं, क्या होता है आदिम समाज। आदिम समाज वो होता है जिसमें जो है पुरानी परंपराओं और रीति रिवाजों को अपनाया जाता है। किसने कहा था कि समाजशास्त्र समाज का विज्ञान है? इसका उत्तर आपको बताना है। तो इसका उत्तर आपको मैं आपको बताने वाला हूँ किस प्रकार से आपको उत्तर कहाँ से मिलेंगे। गोत्र बहिर्विवाह क्या होता है, यह आपने फर्स्ट ईयर में भी पढ़ा होगा। इसका तात्पर्य है कि अपने जो गोत्र होता है उससे बाहर विवाह किया जाता है किसी एक गोत्र के द्वारा। फिर धर्म के दो पक्ष बताना है, क्या पक्ष है धर्म के। The primitive culture नामक पुस्तक किसने लिखी थी, इसका उत्तर आपको सीधा गूगल सर्च करना है, सीधा आपको इसका उत्तर मिल जाएगा। The primitive culture पुस्तक के लेखक कौन है, who is the author of the primitive culture. फिर है बहुदेववाद को परिभाषित करना है। बहुदेववाद क्या होता है और एकेश्वरवाद क्या होता है। एकेश्वरवाद में क्या होता था कि भगवान जो होते थे वो सारा उनको एक ही समझा जाता था, और बहुदेववाद वो जिसमें देवताओं का जिस प्रकार से अलग अलग व्यक्ति अलग अलग अपने देव की पूजा करता था, इस प्रकार से जो अवधारणा है उसकी। फिर भी आपको पुस्तक में पढ़ना है। फिर धर्म का प्रकृतिवादी सिद्धांत किसने दिया था, इंपॉर्टेंट प्रश्न, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये सर न केवल आपके परसेंटेज इंक्रीज करेंगे बल्कि आपको बहुत हेल्प करेंगे ताकि आपके बहुत अच्छे मार्क्स आए। और ये सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय द्वारा इस प्रकार के जो है सीधे सीधे प्रश्न इन्हीं में से लगभग लगभग पूछे जाते हैं। संदर्भ परिधि का अर्थ, जीववाद क्या है। फिर है सामाजिक मानवशास्त्र को परिभाषित करना है आपको डिफाइन करना है सोशल एंथ्रोपोलॉजी।
फिर है सामाजिक मानवशास्त्र के अध्ययनों के उपागमों का नाम लिखना है आपको। वेस्टरमार्क द्वारा प्रस्तुत विवाह की परिभाषा देनी है। वेस्टरमार्क एक जो है समाजशास्त्री है, उन्होंने विवाह की परिभाषा अलग दी है, वो आपकी पुस्तक में विवाह वाले अध्याय में और उसी टॉपिक में आपको मिलेगा कि वेस्टरमार्क के अनुसार विवाह की परिभाषा ये है। फिर है वधु मूल्य की अवधारणा क्या है। वधु मूल्य ये अपन ग्रामीण परिवेश में सुनते हैं, दापा, जो जनजातियों में बहुत ही प्रचलित है कि वधु का जो मूल्य चुकाकर जो है शादी की जाती है। फिर कानून क्या होता है, what is the law, ये आपको बताना है कि कानून होता क्या है। फिर आपको बताना है कि जनजाति से आप क्या समझते हैं, जनजाति के बारे में जैसे आप सुनते हैं आपके माइंड में क्या आता है, हालांकि आपको इसकी डेफिनेशन लिखनी है। फिर है अनुकरणात्मक जादू को परिभाषित करना है। अब अनुकरणात्मक जादू क्या होता है, जादू तो आपको पता है। फिर है लेविरेट और सोरोगेट के मध्य अंतर, विश्वास को परिभाषित कीजिए, डिफाइन the believe. फिर है write meaning of the primitive economy, sorry आदिकालीन अर्थव्यवस्था का अर्थ बताना है आपको। फिर समाजशास्त्र व मानवशास्त्र में अर्थ अंतर है जो वो बताना है। गोत्र क्या होता है। दुर्खिम द्वारा दिए गए विश्वासों के दो प्रकारों का उल्लेख करना है। The golden बाऊ नामक पुस्तक के लेखक कौन है। निषेध क्या है। बहुपति विवाह क्या है। संस्कृति पर्यावरण का मानव निर्मित भाग ये किसने कहा था। सामाजिक मानवशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है। इसके उत्तर में भी उत्तर भी आपको बताऊंगा कि उसके उत्तर आपको कहाँ से मिलेंगे। तो ये कम से कम 30 सवाल है। और फिर है समाज की तीन प्रमुख, राजस्थान की तीन प्रमुख जनजातियों के नाम बताने, तो भील, मीणा, ग्रासिया। कुछ के उत्तर मैं आपको सीधा बताते ही चल रहा हूँ। समावेशी विकास क्या कहते हैं, समावेशी विकास से क्या तात्पर्य है, जिसमें सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और धार्मिक, आध्यात्मिक, सांस्कृतिक विकास होता है उसे समावेशी विकास कहते हैं। समावेशी का मतलब होता है हर क्षेत्र का विकास। फिर है बी पार्ट के प्रश्न है जो कि आपको पेपर में आपको करने हैं। सामाजिक मानवशास्त्र और समाजशास्त्र में अंतर, ये प्रश्न आपको करना ही है क्योंकि ये इस बार बहुत इंपॉर्टेंट है। सामाजिक मानवशास्त्र के आदिम समाजों का अध्ययन किया जाता है, विवेचना करनी है। परिवार के प्रकार्यों को स्पष्ट करना है। नातेदारी की परिभाषा देनी है, क्या होती है नातेदारी। जादू को परिभाषित करना है, जादू वो वाला जादू। फिर आदिम समाजों में विनिमय एवं उपहार व्यवस्था को समझाना है। राजस्थान की किसी एक जनजाति का सविस्तार वर्णन करना है। अब इसका आप विस्तार किसी का भी कर सकते हो, भील का कर सकते हो, मीणा का कर सकते हो, ग्रासिया का कर सकते हो, जिसके बारे में आपको ज़्यादा पता हो उसका आप कर सकते हो। तो आपको एक के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करनी है, यानी उसके बारे में पढ़ना है आपको। धर्म की उत्पत्ति के प्रकार्यवादी सिद्धांत की व्याख्या करनी है। फिर है सामाजिक मानवशास्त्र के क्षेत्र की चर्चा करनी है। सामाजिक मानवशास्त्र के प्रकार्यात्मक उपागम पर टिप्पणी, नातेदारी व्यवस्था को समझाना है, क्या होती है नातेदारी व्यवस्था।
जनजातीय समाज में विवाह के महत्व की विवेचना करनी है। संस्कृति क्या होती है, what is culture, संस्कृति की विशेषताएं बतानी है। संस्कृति में क्या होती है, खान पान, रहन सहन, यही होती है संस्कृति, पहनावा। और संस्कृति में और भी तत्व भी शामिल हैं। संस्कृति की विशेषता बतानी है, किस प्रकार का खान पान होता है, किस प्रकार का रहन सहन है, किस प्रकार की बोली भाषा, इस प्रकार के। फिर आदिम धर्म एक टिप्पणी लिखनी है आपको। भारत की शिकारी और पशुपालक जनजातियों के आर्थिक जीवन की विवेचना करनी है। जनजातीय विकास के कुछ कार्यक्रमों की व्याख्या भी करनी है आपको। फिर सामाजिक मानवशास्त्र और समाजशास्त्र में क्या अंतर है, क्या संबंध है, विवाह के प्रमुख उद्देश्यों को संक्षिप्त में लिखिए। आदिम समाजों में प्रथा व कानून के महत्व का वर्णन करना है आपको, किस प्रकार से उनका महत्व रहा है आदिम समाजों में। आदिम मतलब बहुत पहले वाले, जिसे हम प्राचीन से भी जिनका पहले हो वो आदिम है। आदिम समाजों में श्रम विभाजन का क्या महत्व था, किस प्रकार से जो है श्रम का विभाजन था वो बताना है। जनजातीय कल्याण हेतु संविधान में लिखित प्रावधानों का उल्लेख करना है आपको। जनजातियों के लिए क्या क्या प्रावधान किए गए, तो उनके लिए अनुसूची भी है, एक अनुसूची भी है संविधान की जिसमें इनके लिए प्रावधान किया गया है जनजातियों के लिए, और मौलिक अधिकारों में भी दे रखा होगा। विभिन्न पंचवर्षीय योजनाओं में जनजातीय विकास पर संक्षिप्त विवरण लिखना है आपको। जो भारत में पंचवर्षीय योजना कार्यक्रम चलाए गए थे, 12 पंचवर्षीय योजनाएं, उनमें से जनजातियों के विकास पर जो जो बातें की गई थी उसका आपको विवरण लिखना है। फिर भीलों के सामाजिक एवं आर्थिक जीवन पर प्रकाश डालना है। विशेष जनजातीय विकास कार्यक्रमों का संक्षिप्त वर्णन करना है। तो ये प्रश्न है 24 के आसपास आपको, तो ये आपको देखना है। अब इनके प्रश्न के उत्तर आपको कहाँ पे मिलेंगे? ए पार्ट के उत्तर सारे आपको लगभग लगभग गूगल से सीधा मिल जाएंगे, और जो गूगल नहीं कर पाए उनके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि हर अध्याय के परिचय, जो अध्याय का परिचय वाला जो टॉपिक है वो आपको पढ़ना है, उसमें सारे आपके उत्तर मिल जाएंगे। और आप ज़्यादा मोस्ट के भरोसे इसलिए रहते हो क्योंकि अमूमन मोस्ट चीज़ें ही पूछी जाती है, और इसके लिए आपको अध्याय परिचय ही पढ़ना है ताकि आपका 2 नंबर के जो छोटे वाले सवाल है वो आपके गलत ना हो। और इन सारे उत्तर आपको कहाँ पे मिलेंगे वो भी मैंने आपको बता दिए, और सारांश हर अध्याय का आपको पढ़ना ही है। तो ये इस प्रकार से प्रश्न है। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करें, और किसी प्रकार की बात हो तो आप कमेंट ज़रूर करें ताकि हमें पता चले कि आपको किस प्रकार की रिक्वायरमेंट है और आपको और भी हम क्या बेटर कर सकते हैं आपके लिए। धन्यवाद।